ये है रेवन्ना परिवार। ये परिवार इतना खास है कि क्या ही बताई जाए। कर्नाटक में धड़ाधड़ इनके एक दर परत दर परत खुल रही हैं और पता चलता है कि ये पूरा परिवार ही रेप की फैक्ट्री है। अब आप सोचेंगे मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ, एक एक करके जानते हैं। ये प्रज्वल रेवन्ना जिन्होंने 3000 से ज्यादा महिलाओं का यौन उत्पीड़न किया, उनकी वीडियोस बनाई, उन्हें ब्लैकमेल किया। पिता एच डी रेवन्ना जिन पर यौन उत्पीड़न और किडनैपिंग के चार्जेस लगे हुए हैं, और छोटे मियां उससे भी आगे निकले, इन्होंने अपने पुरुष कार्यकर्ता का रेप कर दिया और उसके लिए अब वो गिरफ्तार हुए। पूरी खबर विस्तार से समझेंगे। नमस्कार, मैं BEAUTY GIRI और आप देख रहे हैं national dastak. लोकसभा चुनाव के दौरान हासन लोकसभा सीट बहुत चर्चाओं में थी। चर्चाओं में इसलिए क्योंकि प्रज्वल रेवन्ना की उस वक्त की जैसे वीडियो सामने आए, जो खबरें सामने आई थी, वो जाहिर तौर पर चर्चे का विषय बना हुआ था और उसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद जाकर प्रचार कर रहे थे और प्रज्वल रेवन्ना को अपना परिवार बता रहे थे, जबकि उनके अपने कार्यकर्ताओं ने, अपने नेताओं ने उन्हें कई बार आगाह कर दिया था और बता दिया था कि प्रज्वल रेवन्ना किस प्रकार का व्यक्ति है, इसका क्या काम धाम है, ये क्या कुछ करता है, ये सब कुछ बताने के बावजूद प्रधानमंत्री उसके लिए प्रचार करते रहे। इसी परिवार के प्रज्वल रेवन्ना का चाचा आज कैबिनेट में मिनिस्टर भी है। अगर आप उठाकर, अ, लिस्ट चेक करें तो उसमें एक चाचा की इनके लिस्ट मिल जाएगी जिसमें ये कैबिनेट, मोदी के कैबिनेट में मिनिस्टर है। लेकिन आज बात करते हैं इस परिवार के बारे में। प्रज्वल रेवन्ना और उसके पिता के बारे में तो आप जानते ही हैं, ये लोग पहले से ही सजा काट रहे हैं। अब इसमें एक और भी, इस सदस्य का एक और भी जुड़ान हो गया है। ये सूरज रेवन्ना है जिन्होंने एक अपने मेल कार्यकर्ता, मतलब महिलाएं तो सुरक्षित नहीं थी ये पहले से पता है, लेकिन अब इनके साथ पुरुष भी सुरक्षित नहीं है, ये पुरुषों का रेप कर रहे हैं। इन्होंने अपने फार्म हाउस पर एक कार्यकर्ता को बुलाया इस बात का झांसा देते हुए कि वो राजनीति में उसकी मदद करेंगे, राजनीति में उसको बढ़ाने के लिए उसे अपना फार्म हाउस पर बुलाया और उसके बाद उसके साथ जो किया इन्होंने, उसने सारी बातें पुलिस को बता दी। आज खबरें और सोशल मीडिया पर क्या कुछ लिखी जा रही है, बीबीसी न्यूज ने लिखा है, प्रज्वल रेवन्ना के भाई सूरज पर अप्राकृतिक संबंध बनाने का आरोप, पुलिस ने किया गिरफ्तार। पुलिस ने सूरज को पार्टी कार्यकर्ता के साथ अप्राकृतिक संबंध बनाने और धमकी देने के आरोप में गिरफ्तार किया है। शिकायतकर्ता चेतन के इस पार्टी के ही कार्यकर्ता हैं। उन्होंने 21 जून को सबसे पहले अपनी शिकायत डीजीपी ऑफिस भेजी थी, लेकिन बाद में 22 जून को उन्होंने हासन पुलिस को मेल के जरिए शिकायत किया था। शिकायतकर्ता ने हेलोनारसीपुर के पुलिस को भेजा गया। इसके बाद हासन पुलिस ने अभियुक्त को बुलाया और पूछताछ की। हासन के पुलिस अधीक्षक मोहम्मद सुजाता ने बीबीसी को बताया कि सूरज रेवन्ना को गिरफ्तार कर लिया गया है। पत्रिका ने लिखा है, अप्राकृतिक यौन उत्पीड़न में पूर्व पीएम एचडी देवगौड़ा का दूसरा पोता सूरज गिरफ्तार। प्रज्वल रेवन्ना पहले से ही सेक्स वीडियो कांड में काट रहा जेल। हासन पुलिस ने बताया कि सूरज रेवन्ना का पर आरोप है कि पार्टी के कार्यकर्ता चेतन को राजनीति में आगे बढ़ाने के नाम पर अपने गन्नी कांड फार्म में बुलाया था। उसके बाद सूरज रेवन्ना ने उसका अप्राकृतिक यौन उत्पीड़न किया। इससे पहले सेक्स वीडियो कांड में पुलिस ने प्रज्वल रेवन्ना और उसके पिता एचडी रेवन्ना और उनकी पत्नी रेवती रेवन्ना को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। तो पहले से ये परिवार जो है एचडी रेवन्ना, उनकी पत्नी रेवती रेवन्ना और उसके भाई जो है प्रज्वल रेवन्ना, ये पहले से ही गिरफ्तार कर चुकी है पुलिस इनको और रेप कांड में ही इनको गिरफ्तार किया गया है और एक और नया नाम सामने आया है। मतलब समझिए ये पूरा का पूरा परिवार ही, इसीलिए social media पर लोग कह रहे हैं कि ये पूरा का पूरा परिवार रेप की फैक्ट्री है और इनके साथ महिलाएं तो महिलाएं क्या, इनके साथ पुरुष भी सुरक्षित नहीं है। The news 15 ने लिखा है, प्रज्वल रेवन्ना के भाई सूरज रेवन्ना सेक्सुअल हैरेसमेंट के आरोप में गिरफ्तार। प्रज्वल रेवन्ना के भाई सूरज रेवन्ना भी गिरफ्तार हो चुके हैं। एक युवक ने आरोप लगाया कि सूरज ने 16 जून को अपने साथ उनके साथ कुकर्म किया। जेडीएस के एमएलसी सूरज रेवन्ना को पार्टी कार्यकर्ता के साथ यौन शोषण के मामले में गिरफ्तार किया गया है। सूरज रेवन्ना और उनकी पिता एचडी रेवन्ना पर पहले से ही यौन शोषण और किडनैपिंग के आरोप हैं। दोनों के खिलाफ कार्रवाई हो रही है। न्यूज 18 इंडिया ने लिखा है, कर्नाटक से स्कैंडल में फंसे जेडीएस नेता प्रज्वल रेवन्ना के बाद अब उनके भाई सूरज रेवन्ना को भी हासन पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। उन पर यौन शोषण के केस दर्ज किया गया है। रेवांता पांडे ने लिखा है, प्रज्वल रेवन्ना के भाई सूरज रेवन्ना भी गिरफ्तार। सूरज पर एक युवक के अप्राकृतिक यौन संबंध बनाने के आरोप लगाए गए हैं। बड़े मियां तो बड़े मियां, छोटे मियां सुभान अल्लाह, पूरा परिवार तेजस्वी निकला, सब के सब हवसी हैं ऐसा लगता है। तो लगातार social media पर लोग आवाज उठा रहे हैं और साफ कह रहे हैं कि ये पूरा का पूरा परिवार किस तरीके से वहां पर लोगों का शोषण कर रहा है, ये पूरा परिवार मिलकर किस तरीके से लोगों के साथ यौन उत्पीड़न कर रहा है। और अब धीरे-धीरे परत खुल रही है और सच्चाई बाहर आ रही है। न्यूज 24 ने लिखा है, प्रज्वल रेवन्ना के भाई सूरज रेवन्ना भी गिरफ्तार, यौन उत्पीड़न के लगे हैं आरोप। उनके खिलाफ एक शख्स ने अप्राकृतिक यौन संबंध बनाने के आरोप लगाए हैं। अमरेंद्र पटेल बाहुबली ने लिखा है, कर्नाटक सेक्स स्कैंडल में मामले में प्रज्वल रेवन्ना के भाई एमएलसी सूरज रेवन्ना को गिरफ्तार किया गया है। सूरज पर जेडीएस कार्यकर्ता के साथ यौन शोषण का आरोप है।
प्रज्वल रेवन्ना पहले से ही इसी मामले में जेल में बंद है। पुलिस ने अब सूरज को भी हिरासत में ले लिया है। यह मामला कर्नाटक के राजनीतिक जगत में काफी चर्चित है। द लल्लन टॉप ने लिखा, कर्नाटक के सेक्स टैप केस में नया अपडेट सामने आया। पुलिस ने 23 जून को आरोपी प्रज्वल रेवन्ना के भाई सूरज रेवन्ना को भी अरेस्ट किया है। आरोप है कि सूरज रेवन्ना ने पार्टी के कार्यकर्ता को अपने फार्म हाउस बुलाकर उसका यौन शोषण किया है। आज तक ने लिखा, अब प्रज्वल रेवन्ना के भाई सूरज रेवन्ना पर लगा सनसनी आरोप, एफआईआर दर्ज। कर्नाटक के चर्चित सेक्स स्कैंडल में एक नया मोड़ सामने आया। इस मामले में आरोपी जेडीएस नेता एचडी रेवन्ना के और उनके बड़े बेटे प्रज्वल रेवन्ना के बाद छोटे भाई सूरज का नाम भी जुड़ गया है। हासन जिले के होलन रसीपुरा पुलिस स्टेशन में सूरज के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई। शिकायतकर्ता ने उसके यौन शोषण का आरोप लगाया। पुलिस ने सूरज के खिलाफ आईपीसी की 377, 342, 506 और 34 के तहत केस दर्ज किया गया है। अब वो बातें जानिए जो शिकायतकर्ता ने बताई है, क्या कुछ उसके साथ हुआ वो भी आपको बता दें। आज तक ने साफ लिखा है, शिकायतकर्ता ने अपनी तहरीर में लिखा है, सूरज रेवन्ना ने मुझे 16 जून को अपने फार्म हाउस पर बुलाया था। वहां उन्होंने मुझे अच्छे से मुझसे अच्छे से बात की, लेकिन तब मैं हैरान रह गया जब उन्होंने अपना हाथ मेरे कंधे पर रख दिया और मेरे कानों को छूने लगे। मैं डर गया। उन्होंने कहा, चिंता मत करो, मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। फिर उन्होंने मेरे होठों को चूमना और काटना शुरू कर दिया। मैंने उन्हें धक्का देकर दूर धकेल दिया। इस पर वो चिल्लाने लगे। सूरज ने मुझसे कहा कि तुम इस फार्म हाउस में अकेले हो, तुम मेरे और मेरे परिवार के बारे में नहीं जानते। इसके बाद उन्होंने मुझे धमकी दी कि यदि मैंने सहयोग नहीं किया तो वो मुझे मार देंगे। फिर वो मुझे अपने कमरे में ले गए और मुझे गले लगा लिया, मेरे गालों को काटना शुरू कर दिया। वो मुझसे अश्लील बातें करने लगे, यहाँ तक कि मेरे प्राइवेट पार्ट को छूने लगे, अपने कपड़े भी उतार दिए, फिर मेरे साथ जबरन संबंध बनाया। ये शिकायतकर्ता ने अपनी शिकायत में लिखी है। उसने पूरी तरीके से बयान किया है कि उस दिन फार्म हाउस पर उसके साथ क्या कुछ हुआ है, किस तरीके से किस तरीके से उसे धमकी दी गई, भागने पर उसे जान से मार देने की धमकी दी गई। ये बातें बताई गई कि तुम मेरे परिवार के बारे में नहीं जानते हो और इस तरीके से जो है धमकी देकर सूरज रेवन्ना ने अपने ही पार्टी के कार्यकर्ता के साथ अप्राकृतिक यौन उत्पीड़न किया, यौन संबंध बनाए, जिसके लिए अब वो उस पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन सोचिए इनके दिमाग में कितनी हवस भरी है। ये पूरा का पूरा परिवार जितनी सामने आ रही है उतना पता चल रहा है। क्या पता कितनी केसेस, कितने लोग जो है इनके जैसे ये डर दिखा रहे हैं कि हम तुम्हें जान से मरवा देंगे, तुम्हें हमारे परिवार के बारे में पता नहीं। कई ऐसे लोग भी हो सकते हैं जिन्होंने अपना डर के बारे मुंह ना खोला हो। निशान समाजवादी ने लिखा है, दरिंदा prajwalrevanna का भाई यौन शोषण के आरोप में गिरफ्तार हो गया। इसके चाचा को मोदी के कैबिनेट में मंत्री बनाया गया है। इन दरिंदों को फांसी की सजा मिलनी चाहिए। तो लगातार सोशल मीडिया पर लोग आवाज उठा रहे हैं और साफ कह रहे हैं कि इन सभी दरिंदों को फांसी की सजा मिलनी चाहिए। इन दरिंदों को समाज में रहने का हक नहीं है, ये समाज में रहने के लायक ही नहीं है। जो लोगों को इंसान को इंसान ना समझता हो और महिलाओं का की क्या बात करे, ये पुरुष होकर पुरुषों को भी नहीं छोड़ते, पुरुषों का भी यौन उत्पीड़न कर रहे हैं। ये ऐसा परिवार है, ये कैसा परिवार है जो समाज में रहकर समाज को जीने नहीं दे रहा है। इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।